Hello friend, welcome to my channel. आज हम स्वास्थ्य से जुड़ी बातों में munh ke chhale यानी mouth ulcer क्यों होता है, इसके क्या कारण होते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिला दूं, अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। तो आइए हम मुँह के छाले होने के कारणों के बारे में बात करते हैं। मुँह में छाले हो जाएं तो कुछ भी खाना पीना मुश्किल हो जाता है। वैसे तो छाले बेहद छोटी सी परेशानी है, लेकिन जब तक यह परेशानी रहती है तो कुछ भी खाना पीना दूभर हो जाता है। मुँह में छाले कई जगहों पर जैसे गालों के अंदर, जीभ पर और होठों के अंदर की तरफ हो सकते हैं। यह दाने सफ़ेद या लाल घाव की तरह दिखाई देते हैं। छोटी सी यह समस्या है लेकिन बेहद कष्टदायक होती है। छालों की वजह से कई दिनों तक मुंह में जलन रहती है और कुछ भी खाने में परेशानी होती है। और munh ke chhale होने पर तुरंत दवा खाने की बजाय पहले घरेलू उपचार ज़रूर अपनाने चाहिए। और अगर घरेलू इलाज से छाले ठीक ना हो तो डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए। तो आइए हम बात करते हैं कि munh me chhale किन कारणों से हो सकते हैं। अधिक तीखा खाना या गर्म खाना, पेट की खराबी या फिर कब्ज होने पर मुंह में छाले आ सकते हैं। साथ ही दांतों पर हार्ड ब्रश के इस्तेमाल से, खाना खा खाना चबाते समय गलती से गाल कट जाने से मुंह में छाले आ सकते हैं। और हेलिकोबैक्टर पाइलोरी नामक बैक्टीरिया की मौजूदगी की वजह से भी मुंह में छाले आते हैं। इसके साथ ही vitamin B twelve, zinc, folic acid और बॉडी में आयरन की कमी होने से भी छाले आते हैं। अत्यधिक तला भुना एवं मिर्च मसाले वाला भोजन छाले होने का कारण है। साथ ही महिलाओं में पीरियड्स के दौरान होने वाले हार्मोन्स में बदलाव के कारण भी छाले होते हैं। कुछ लोगों को अंडा, स्ट्रॉबेरी, नट्स या तीखा भोजन खाने से एलर्जी होती है, उन्हें भी छाले आ जाते हैं। मुंह में छाले होना यूं तो सामान्य बात लगती है, लेकिन कई बार यह समस्या इस कदर बढ़ जाती है कि कैंसर जैसी घातक बीमारी का कारण बन जाती है। इस समस्या के समाधान के बारे में दी गई जानकारी के अनुसार munh ke chhale यानी mouth ulcer यूं तो एक बहुत ही सामान्य परेशानी है, लेकिन इसे नज़र नज़रअंदाज करना जानलेवा भी साबित हो सकता है, क्योंकि यह किसी गंभीर बीमारी का लक्षण भी हो सकता है। इसके कई कारण हो सकते हैं। कई बार munh ke chhale कैंसर का कारण भी बन सकते हैं।
और कई बार एलोपैथिक दवाओं के दुष्प्रभाव से भी मुँह में छाले हो सकते हैं, विशेषकर लंबे समय तक एंटीबायोटिक दवाओं का इस्तेमाल करने से। अधिक मात्रा में एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करने से हमारी आंतों में अच्छे जीवाणुओं की संख्या घट जाती है, नतीजन मुँह में छाले पैदा हो जाते हैं। इसके साथ ही दांतों की गलत संरचना की वजह से मुँह में छाले होना आम बात है। यदि दांत आड़े, तिरछे, नुकीले या आधे टूटे हुए हैं और इसकी वजह से वे जीभ या मुँह में चुभते हैं या उनसे लगातार रगड़ लगती रहती है, वहाँ छाले उत्पन्न हो जाते हैं। और यदि कोई तीखा दांत लंबे समय तक जीभ या गाल से घर्षण करता रहे या चुभता रहे तो यह आगे चलकर कैंसर का कारण भी बन सकता है, यानी इसकी पूरी जांच और उपचार जरूरी हो जाती है। साथ ही सुपारी आदि खाने के बाद बिना कुल्ला किए रात को सो जाने से भी छाले हो जाते हैं। इसके अलावा तंबाकू, पान मसाला और धूम्रपान भी मुँह के छालों का कारण बनते हैं। साथ ही मानसिक तनाव भी एक वजह है मुँह के छालों की। यह तनाव चाहे परीक्षा का हो या नौकरी में काम के दबाव का या अन्य किसी भी बात का, यह मानसिक तनाव भी मुँह के छालों का कारण हो सकता है। यदि छाले कैंसर में बदल जाते हैं तो शुरू शुरू में उनमें कोई दर्द नहीं होता, लेकिन बाद में थूक के साथ खून आना भी शुरू हो सकता है। यहाँ तक कि खाना निगलने में भी परेशानी का अनुभव होने लगता है। इन सब कारणों के साथ साथ वंशानुगत भी हो सकते हैं छाले। कुछ बीमारियाँ भी मुँह में छाले पैदा कर सकती हैं, जैसे हर्पीज संक्रमण या बड़ी आंत की सूजन। इसके अलावा ये छाले वंशानुगत भी हो सकते हैं और रोगों से लड़ने की क्षमता में कमी की वजह से भी हो सकते हैं। और यदि छाले सामान्य हैं तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स तथा फॉलिक एसिड की गोलियाँ दो तीन दिन तक लेने से ठीक हो जाते हैं। हमेशा याद रखें, यदि कोई भी छाला सप्ताह भर से में ठीक ना हो तो उसे गंभीरता से लें और डॉक्टर से ज़रूर परामर्श करें। और छालों से बचने के लिए मुंह और पेट की स्वच्छता का हमेशा ध्यान रखें। मौसम के प्रभाव से भी munh me chhale हो जाते हैं, जैसे बहुत अधिक गर्मी।